Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So Indian air force की तरफ से एक और new recruitment notification 12th pass candidate के लिए यहाँ पर रिलीज कर दिया गया है। आज ही इसका notification रिलीज हुआ है एंड इसका जो एप्लीकेशन है आज से ही स्टार्ट हो रहे हैं। 8 july 2024 से इसके एप्लीकेशन भी स्टार्ट हो रहे हैं। सो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है, अप्लाई करना चाहते हैं, ये जो वैकेंसी है ये AgniVeer vayu intake zero two slash two thousand twenty four का notification रिलीज हो गया है। मेल एंड फीमेल दोनों से ही एप्लीकेशंस इनवाइट किए जा रहे हैं जो भी 12th पास हैं। ट्वेल्थ आपने किसी भी सब्जेक्ट से किया हो, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकते हैं। सो, सारी इंफॉर्मेशन हम इसके ऑफिशियल notification के थ्रू लेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो में बने रहिएगा, कंटिन्यू लास्ट तक वॉच कीजिएगा और उसके बाद अगर आपके कोई भी क्वेश्चन या कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके, सो अभी आप देख रहे हैं मैं इसकी ऑफिशियल साइट पर हूँ, मैंने इसका notification डाउनलोड किया हुआ है। आप भी इसकी साइट पर आएंगे तो आपको यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ जो नीचे में यहाँ पर आपको इसका एप्लीकेशन जो लिंक है, notification एंड अप्लाई लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ओके, तो चलिए अभी हम देख लेते हैं, मैंने डाउनलोड किया हुआ है, सो ओपन करेंगे। सो, ये अभी आप इसका नोटिस देख रहे हैं, ये यहाँ पर आप देखेंगे AgniVeer vayu intake zero two slash two thousand twenty five ये यहाँ पर रिलीज हो गया है। एंड इसमें online applications, invite online applications from unmarried Indian males and females candidate for selection test for Agniveer intake zero two slash two thousand twenty four under Agnipath scheme. जो अग्नि अग्निपथ स्कीम है इसके अंतर्गत ये आप सभी जानते ही हैं अग्निवीर भर्ती की जाती है हमारी जो फोर्स है उसमें। सो, यहाँ पर ये एप्लीकेशंस इनवाइट किए गए हैं 8 जुलाई से, डेट आप देख रहे हैं 8 जुलाई से लेकर के 28 जुलाई तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर देखेंगे ऑनलाइन अप्लाई करना है आपको, ठीक है। एंड यहाँ पर आप ऑनलाइन अप्लाई की जो डेट है वो भी हमने देख ली, 8 बजे से स्टार्ट हो गए, सॉरी आज 8 बजे 11 बजे से 8 july 2024 से एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए। एंड यहाँ पर लास्ट डेट है आपकी 28 जुलाई। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, अभी हम ऑफिशियल वेबसाइट पर ही थे जहाँ पर हमने देखा। एलिजिबिलिटी में सबसे पहले एज देखेंगे तो एज आपकी 3 july 2004 से 3 july 2008 के बीच आपका बर्थ डेट होना चाहिए, या हम एज अगर देखें तो अपर एज लिमिट आपकी 21 साल यहाँ पर दी गई है। जो भी अप्लाई करने की जो डेट है उस डेट पर आपको यहाँ 21 साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। कई बार इस तरह से एज समझ नहीं आती है, इसलिए आप ये जो बर्थ डेट यहाँ पर दी गई है ईयर, या ये आप देख सकते हैं, और ये जो दोनों डेट रहेंगी ये भी इंक्लूड रहेंगी।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन में देखिए इसमें जो वैकेंसीज आती हैं वो दोनों के लिए आती है, एक तो साइंस स्टूडेंट्स के लिए भी आती हैं और अदर देन साइंस स्टूडेंट्स के लिए भी आती हैं। तो साइंस स्टूडेंट्स के लिए candidate should have passed ten plus two equivalent, जिसमें मैथमेटिक्स, फिजिक्स एंड इंग्लिश होता है। फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ आपने पास आउट किया हो और इंग्लिश में सेपरेट आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा कोर्स इंजीनियरिंग में किया हुआ है, mechanical, electrical, electronics, automobiles, computer science, instrumentation technology, information technology, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन परसेंटेज का आप ध्यान रखिएगा, मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके होना चाहिए, साथ में इंग्लिश सब्जेक्ट में भी आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। अगर आप यहाँ पर टू ईयर का डिप्लोमा कोर्स किए हैं, थ्री ईयर का नहीं किए हैं, तो टू ईयर के डिप्लोमा कोर्स के साथ में भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अदर देन साइंस स्टूडेंट, तो जो भी साइंस स्टूडेंट नहीं है उनका भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, फिफ्टी परसेंट मार्क्स ही रहता है, मार्क्स को आप याद रखिएगा। ओके, इसी तरह से टू ईयर का अगर वोकेशनल कोर्स किया है तो वो कैंडिडेट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। हाइट देखेंगे तो मेल कैंडिडेट के लिए एक सौ बावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए एंड फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर यहाँ पर रखी गई है, मिनिमम हाइट इतनी होनी चाहिए। बाकी अगर आप उत्तराखंड से हैं तो यहाँ पर आपकी मिनिमम एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है। नॉर्थ ईस्ट या हिली जोन जो है उत्तराखंड के, वहाँ से अगर आप बिलोंग करते हैं तो एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है और लक्षद्वीप से अगर आप हैं तो एक सौ पचास सेंटीमीटर है। ओके, वेट आपकी हाइट के अकॉर्डिंग रहता है। नेक्स्ट यहाँ पर चेस्ट मेल के लिए 77% एंड 5% 5 सेंटीमीटर एक्सटेंशन। एंड यहाँ पर देखेंगे विजुअल स्टैंडर्ड आप यहाँ देख सकते हैं। बॉडी टैटू से रिलेटेड यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। अब ये अग्निवीर भर्ती है तो अग्निवीर पर मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड की है जिसमें आपको आपको क्या-क्या फैसिलिटी एंड किस तरह से आपको छुट्टी मिलती है, लीव मिलती है, ये सारा सब कुछ आपको समझाया गया है। कौन-कौन से अलाउंसेस, किस तरह से सैलरी आपको दी जाती है, वो सारा सब कुछ मैंने समझाया है। एक बार आप यहाँ पर भी ये जो चार्ट दिया गया है ये चार्ट आप देख सकते हैं। चार साल के लिए ये भर्ती होती है जिसमें फर्स्ट ईयर में आपको यहाँ तीस हज़ार, सेकंड में तैंतीस और थर्ड में छत्तीस हज़ार पाँच सौ, फोर्थ ईयर में आपको चालीस हज़ार पर मंथ रुपए दिए जाते हैं। इनमें से आपका इन हैंड वगैरह पूरा डिटेल यहाँ पर आपको बताया गया है। इन हैंड आपको कितना मिलता है, सेवेंटी परसेंट मिलता है टोटल सैलरी का, जिसमें से कुछ आपका सेव होता है। इस तरह से यहाँ पूरा बता देते हैं, तो मैं ऑलरेडी इस पर बता चुकी हूँ आपको। एंड एग्जिट आफ्टर फोर ईयर, जब फोर ईयर के बाद आप एग्जिट करते हैं जॉब से, देन यहाँ पर आपको दस लाख तक का निधि पैकेज यहाँ पर आपको दिया जाता है। बाकी इंश्योरेंस वगैरह भी यहाँ पर हैं, तो ये आप यहाँ देख लेंगे।
सिलेक्शन प्रोसीजर में फेज़ फर्स्ट होगा, ऑनलाइन टेस्ट आपका यहाँ पर होगा। ऑनलाइन टेस्ट आप यहाँ देख पाएंगे। एग्जामिनेशन जो आपका रहेगा साइंस सब्जेक्ट्स के, के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए total duration of the online test 60 minute रहेगा, जिसमें आपका फिजिक्स, मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश रहेगा। अदर देन साइंस सब्जेक्ट जो रहेंगे उनके लिए 45 मिनट का टाइमिंग रहता है और इसमें आपका reasoning एंड जनरल अवेयरनेस ये रहता है। एंड साइंस सब्जेक्ट और अदर देन साइंस सब्जेक्ट ये सभी के लिए ये यहाँ पर आप देख पाएंगे। मार्किंग यहाँ पर 1 mark for every correct answer and 0 mark for unattempt, लेकिन नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहती है। 0.25 मार्क माइनस किया जाता है अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं। फर्स्ट फेज कंप्लीट होने के बाद आपका सेकंड फेज रहेगा। सेकंड फेज आप यहाँ पर देख सकते हैं। सेकंड फेज में आपका colour print out of phase second admit card, colour print out of, uh, duly filled application form, तो ये आपका सेकंड फेज का रहेगा। Uh, soon after a declaration of the result of phase first online test, a cutoff will be applied on the normalized marks scored by the candidate in the phase second test. Short listed candidate will be sent a new admit card on their registered email ID for phase second. Phase first जब आप कर लेते हैं क्लियर, तो फेज सेकंड के लिए आपकी ईमेल आईडी पर अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो ईमेल आईडी पर आपको न्यू एडमिट कार्ड सेंड किया जाता है जो कि फेज सेकंड का रहता है। ओके, एंड फेज सेकंड आप यहाँ पर एंड इसमें आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट रहेगा जिसमें P F T one, P F T two आप देखेंगे। वन में आप देखेंगे यहाँ पर मेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर रनिंग 7 मिनट में एंड फीमेल के लिए 8 मिनट का टाइम रहता है। फेज सेकंड आपका पी एफ टी सेकंड जो रहेगा इसमें भी आप पुशअप्स, सिटअप्स वगैरह रहेंगे, तो ये भी आप यहाँ पर पूरा चार्ट देख रहे हैं। फीमेल के लिए भी देख सकते हैं आप यहाँ पर और मेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपका रहता है। इसके बाद फेज थर्ड रहता है जो कि मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद में आपका यहाँ सिलेक्शन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह रहेगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाता है, तो ट्रेनिंग आपकी रहती है। अप्लाई कैसे करना है तो ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। अग्निपथ वायु की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के लिंक मैंने आपको बता दिया है, एक्टिव हो गई है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एग्जामिनेशन फीस यहाँ पर 550 प्लस जीएसटी चार्ज आपका रहेगा यहाँ पर अप्लाई करने के लिए। फीस यहाँ पर पे करनी होगी आपको। सो, जो भी male female unmarried male female apply करना चाहते हैं वो अभी अप्लाई कर सकते हैं। 28 जुलाई लास्ट डेट रहेगी अप्लाई करने की। एंड इसमें आपका अगर कोई क्वेरी है तो आप यहाँ पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर इन्होंने कांटेक्ट नंबर दिए हैं, आईडी दी हुई है, तो आप चाहें तो यहाँ पर कांटेक्ट करके जो भी आपके डाउट हैं वो भी आप यहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। सो, ये वीडियो या ये वैकेंसी अपडेट आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.